कन्या राशि वालों, नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस YouTube channel पर। दोस्तों, आप सभी को बता दें, पिछले 10 साल से आपके घर की रक्षा कर रहा है ये देवता और आपको इसका भनक भी नहीं। दोस्तों, आप सभी को बता दें, आज शाम के 4 बजे के बाद 5 अद्भुत चमत्कार होने वाला है और यह घटना दुनिया की कोई भी ताकत रोक नहीं सकता है, यह हर हाल में होकर रहेगा। जी हां दोस्तों, और यह घटना क्यों होने वाला है, जब आप इसके बारे में अच्छी तरह से जानेंगे तो आपके भी होश उड़ जाएगी। लेकिन हम आप सभी से इतना कहना चाहते हैं, आज की इस वीडियो को यदि नजरअंदाज कर दोगे तो जीवन भर पछताना पड़ेगा। यह मौका आप सभी को भगवान ब्रह्मदेव दे रहे हैं। जी हां दोस्तों, भगवान ब्रह्मा देव जी के आशीर्वाद से आज शाम के 4 बजे के बाद आप सभी की कुंडली में ब्रह्मा लक्ष्मी योग, सौभाग्यशाली योग और भाग्यवान योग का निर्माण एक साथ हुआ है, जबकि नक्षत्र और शुक्र शनि की स्थिति सबसे भाग्यशाली है। ऐसा महासंयोग तब बनता है जब व्यक्ति के कर्मों का घड़ा भर जाता है। जी हां दोस्तों, और ब्रह्मा भाग्य विधाता है, भाग्य को लिखने वाले देवता, और आप सभी की भाग्य में भी आज शाम के चार बजकर पांच मिनट के बाद 5 अद्भुत चमत्कार लिख दिए हैं। वह चमत्कार कौन-कौन से हैं, वीडियो में आपको विस्तार से बताएंगे। इसीलिए यह वीडियो आपके लिए हीरे से कीमती वीडियो साबित होगा। इसे नजरअंदाज बिल्कुल भी मत करना, इसी अंत तक ध्यान से देखना और एक-एक बात को अपने जीवन में उपयोग करना। वीडियो शुरू करने से पहले जितने भी माता रानी के सच्चे भक्त हैं, ब्रह्मा देव जी के सच्चे भक्त हैं, सर्वप्रथम वीडियो को एक प्यारा सा लाइक जरूर कीजिएगा और नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में सच्चे मन सच्चे हृदय भाव से जय माता दी जय ब्रह्मदेव 3 बार लिख दीजिएगा। माता रानी और ब्रह्मदेव जी का आशीर्वाद आप सभी को प्राप्त होगा, आपके पूरे परिवार को प्राप्त होगा। आपकी जीवन की परेशानी देखकर विधाता भी रो पड़े। जी हां, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं। आपका जीवन का दुख दर्द देखकर ब्रह्मा जी खुद रो पड़े। आखिर आपका किस्मत इतना खराब क्यों है? आपके जीवन में इतना ज्यादा दुख दर्द क्यों देखने को मिल रहा है? आखिर आपका किस्मत आपको इतना क्यों रुला रहा है? आए इन सभी के बारे में आपके संपूर्ण जानकारी विस्तार से बताने वाले हैं। पिछले कई सालों से आप अपने जीवन में परेशानियों का सामना कर रहे हैं। आखिर आप अपने जीवन में ऐसी कौन सी गलती कर बैठे हैं जो आपका किस्मत आपको इतना रुला रही है? इसके बारे में एक एक सच्चाई आपको बताने वाले हैं। आपका जीवन का एक एक पॉल खोलकर रख दूंगा। आपको बता दें, धन का देवता भगवान कुबेर महाराज जी आपके ऊपर मेहरबान हो चुके हैं। आपको परेशानी में देखकर धन का देवता भगवान कुबेर महाराज आपके घर आ रहे हैं। आपको बता दें, आपकी जीवन की हर एक सच्चाई आपके सामने खोलकर रख दूंगा। बस आप इस ज्योतिष कार्यक्रम को शुरू से लेकर अंत तक देखना। आपको मुसीबत में देखकर धन का देवता भगवान कुबेर महाराज आपके घर पर आ रहे हैं।
अब धन का देवता भगवान कुबेर महाराज जी आपको धन से मालामाल कर देंगे। आपको भगवान कुबेर महाराज जी करोड़पति बना देंगे। इतना बड़ा चमत्कार अब आपके साथ होने वाला है। आप अपने जीवन में जितना आंसू बहाएं उतना ही ज्यादा अब आपको खुशी मिलने वाला है। अब आपका एक एक का आंसू का हिसाब होगा। आपको बता दें, आप अपने जीवन में बहुत रो लिए, आप अपने जीवन में बहुत बड़ी बड़ी परेशानियों का सामना कर लिए। अब और नहीं, अब आपका जिंदगी बदलने वाला है। किसी ने सच ही कहा है, भगवान के घर देर हो है, अंधेर नहीं। और अब धन का देवता भगवान कुबेर महाराज जी ने आपका पुकार सुन लिया है। आपको बता दें, आपका किस्मत पूरी तरह से बदल कर रख देगा। आज की यह ज्योतिष कार्यक्रम आपके लिए इतना खास और महत्वपूर्ण है, फूटी किस्मत भी चमक देगी। ऐसा महत्वपूर्ण जानकारी इस ज्योतिष कार्यक्रम में आपको बताने वाले हैं। आपको बता दें, इस ज्योतिष कार्यक्रम के माध्यम से जो महत्वपूर्ण जानकारी आपको बताने वाले हैं, सुनकर आपका होश उड़ जाएगा। आज की यह ज्योतिष कार्यक्रम
मजाक समझने की भूल मत करना, क्योंकि आप इस ज्योतिष कार्यक्रम को जितना साधारण समझते हैं उतना साधारण यह ज्योतिष कार्यक्रम है नहीं। यह ज्योतिष कार्यक्रम आपके लिए रामबाण साबित होगा, क्योंकि इस ज्योतिष कार्यक्रम के माध्यम से आपको जो जानकारी देने वाले हैं वह जानकारियां आपके लिए बहुत खास और महत्वपूर्ण है। साथ ही आपकी जीवन की कुछ ऐसा सच्चाई के बारे में आपको बताने वाले हैं जिसे सुनकर आपका पैरों तले जमीन खिसक जाएगा। आने वाले समय में आपका जीवन पूरी तरह से बदल जाएगा। आपका जीवन में कुछ ऐसा बदलाव होगा कि आप पूरा जीवन इसे याद रखोगे। आपको बता दें, अब आपका किस्मत पहले जैसा नहीं रहा। अब आपका किस्मत का पासा पलट चुका है। अब आपका जीवन में बहुत बड़ा टहलका मचने वाला है, क्योंकि आपका कुंडली में एक ऐसा महायोग का निर्माण हुआ है जिससे आपका किस्मत सूरज की तरह चमकने लगेगा। बहुत बहुत मुबारक हो अयोध्या का राजकुमार। प्रभु श्री राम जी ने आपके लिए भेजा है गुप्त संदेश। यह गुप्त संदेश आपको करोड़पति बना देंगे। इसलिए आज की इस ज्योतिष कार्यक्रम को शुरू से लेकर आखिरी तक देखना। इस ज्योतिष कार्यक्रम को बिल्कुल भी मिस मत करना। मुझे पता है आप अपने जीवन में बहुत अधिक दुख झेले हैं, लेकिन अब आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है। अब आपको परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। जी हां, अब आपकी किसी भी प्रकार की कोई भी टेंशन नहीं लेना है, क्योंकि अब आपके घर में पैसों की बारिश होगा। अब आपका घर पैसों से भर जाएगा। आपको बता दें, भगवान कुबेर महाराज जी के आशीर्वाद से आपके पास इतना पैसा होगा कि गिनती करने के लिए आपको मशीन मांगना पड़ेगा। जी हां, पैसा गिनती करने के लिए आपको मशीन खरीद के लाना होगा। इतना बड़ा चमत्कार आपके साथ होने जा रहा है। आप सच में बहुत भाग्यशाली हैं जो आपके साथ एक नहीं, दो नहीं, तीन बड़ी देवी देवता रहते हैं। आपको बता दें, यह तीन बड़ी देवी देवता आपके घर के
इस कौन में रहता है।
जी हां, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं। ये तीनों देवी देवता आपके घर में पिछले पांच सालों से रह रही हैं और आपकी जान की रक्षा कर रहे हैं। आपको बता दें, आप मेहनत बहुत करते हैं, आप मेहनत करने में कोई भी कमी नहीं छोड़ते, आप जी जान लगाकर मेहनत करते हैं, लेकिन फिर भी आपको मेहनत का फल उतना नहीं मिल पाता है जितना आप मेहनत करते हैं। जी हां, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं। आपको मेहनत के अनुसार फल की प्राप्ति नहीं होता है, जिस वजह से कई बार आप यह सोचकर बहुत अधिक परेशान हो जाते हैं कि जो लोग बहुत कम मेहनत करते हैं उनको बहुत बड़ी बड़ी सफलता हाथ लग रहा है, जो कम मेहनत कर रहे हैं वह हमसे आगे निकल चुका है और हम इतना मेहनत करते हैं उसके बावजूद भी हम आगे क्यों नहीं बढ़ पा रहे। ऐसी कौन सी गलती हमसे हो रहा है जो हम आगे नहीं बढ़ पा रहे। यह सब सोच सोच कर आपको रोना आ जाता है और आप अकेले में बैठकर कई बार फूट फूट कर रोए होंगे। लेकिन अब रोने धोने का समय खत्म हुआ, अब रोना धोना बंद कर दो। अब आपकी किस्मत की चाबी मिल चुका है, अब आपको चारों तरफ से लाभ ही लाभ मिलेगा। अब आप दुनिया का सबसे धनवान व्यक्ति बनने वाले हो, क्योंकि दोस्त ब्रह्मांड का सबसे शक्तिशाली राशि आपका राशि बन चुका है। इसीलिए अब आपको धनवान बनने से दुनिया का कोई भी ताकतवर रोक नहीं सकता है। अब आपका तरक्की देखकर दुश्मन जलजल के राख हो जाएंगे और आपकी खुशियां दोगुनी हो जाएंगी। मैं इस बात की आपको गारंटी देता हूं, अगर आने वाले कुछ दिनों के अंदर आपका जीवन पूरी तरह से नहीं बदलता है तो मैं अन्य जल का त्याग कर दूंगा। आपको बता दें, जन्म का राशि चंद्र राशि के आधार पर पूरी तरह से विश्लेषण करने के बाद यह बात मैं आपको बता रहा हूं कि आने वाले समय में आपका जीवन पूरी तरह से बदल जाएगा। आपका जीवन में एक भी दुख दर्द नहीं रहेगा। आपका जीवन का हर एक परेशानी जड़ से खत्म हो जाएगा। हो जाइए सावधान, पाप का लौटा भर चुका है। आपको बता दें, अब जो आपके साथ होने वाला है सुनकर 440 वोल्ट का झटका लगेगा। जी हां, आपका कलेजा कांप उठेगा। आपको बता दें, आपका कुंडली में सितारों ने बहुत बड़ा चाल चल दिया। अब आपका जीवन में होगा बहुत बड़ा बवंडर और दुश्मन का सर्वनाश होने वाला है। दुश्मन का कलेजा फट जाएगा, दुश्मन का कलेजा छन्नी छन्नी होने वाला है। आप सभी को बता दें, आज के इस ज्योतिष कार्यक्रम में जो सच्चाई आपको बताने वाले हैं उसे सुनकर आपको बिल्कुल भी घबराना नहीं है, आपको बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेना है। आपको बता दें, अब जो आपका जिंदगी में होने वाला है, अब जो आपके साथ होने वाला है, यकीन मानिए ऐसा आपके जीवन में कभी नहीं हुआ होगा। पूरा जिंदगी में आपके साथ ऐसा घटना या चमत्कार नहीं हुआ होगा जो अब आपका जीवन में होने वाला है। आपको बता दें, आज के बाद आपको दूसरों के सामने मदद के लिए हाथ फैलाने की जरूरत नहीं है, क्योंकि अब आपका किस्मत चमकने वाला है। अब आपका जीवन पूरी तरह से बदलने वाला है। मेरे प्यारे, अगले 8 से 10 घंटे के अंदर आपके जीवन में कुछ ऐसा महापरिवर्तन होने वाला है जिससे आपका जीवन है 100% बदल जाएगा।
साथ ही आपका कुंडली में एक महासंयोग का निर्माण हो चुका है, इसलिए अब आपका बराबरी कोई नहीं कर सकता है। आपके पास पड़ोस के लोग देखते रह जाएंगे और आप करोड़ों का मालिक बन जाएंगे। ऐसा चमत्कार अब आपके जीवन में होने वाला है। आपको बता दें, भगवान शनिदेव महाराज ने आपके लिए एक गुप्त संदेश भेजा है। बहुत हो गया, अब और नहीं। आपको इस दुनिया वालों ने बहुत रुला लिया, अब और नहीं। अब आप पूरा दुनिया में राज करोगे, यह मेरा वचन है। और यह बात आपको अच्छे से पता होगा कि मैं जो बोलता हूं वह होकर रहता है। इसलिए पूरा ज्योतिष कार्यक्रम शुरू से लेकर आखिरी तक देखना। यह ज्योतिष कार्यक्रम आपकी आंखें खोलकर रख देगा। आपको बता दें, इस दुनिया का लोग बहुत जालिम है। दुनिया वालों ने आपको बहुत रुलाया है, आपको बहुत कष्ट पहुंचा है, हर किसी ने आपका फायदा उठाया है, जबकि आप हर किसी का मदद किए हैं। आपसे जितना हो सकता था उतना लोगों का मदद किए हैं। लोगों के लिए आपके मन में थोड़ा भी गलत मानसिकता नहीं है, लेकिन फिर भी आपके आस पड़ोस के लोग आपसे बहुत जलते हैं। वे लोग नहीं चाहते हैं कि आप उन लोगों से आगे निकल जाएं। वह लोग नहीं चाहता है कि आप एक सफल इंसान बने, लेकिन ब्रह्मा जी का लिखा कोई बदल नहीं सकता है। ब्रह्मा जी ने जिसका किस्मत में जो लिखा है उसे वह मिलकर ही रहेगा। अगर ब्रह्मा जी ने लिखा है कि आप करोड़पति बनोगे तो आपको करोड़पति बनने से दुनिया का कोई भी ताकत रोक नहीं पाएगा। अगर ब्रह्मा जी ने लिखा है कि आप करोड़पति से भिखारी बनोगे तो आपको भिखारी बनने से कोई नहीं बचा पाएगा। आपको भिखारी बनना ही पड़ेगा। इसलिए जलने वाले को जलने दो और अपने काम पर फोकस करो, वह आपको हर हाल में मिलकर रहेगा। आप अपने जीवन में बहुत परेशानी झेल चुके हैं, लेकिन अब नहीं, क्योंकि आपका कुंडली में एक साथ तीन योग का निर्माण हो चुका है। कार्य सिद्धि योग, अमृत सिद्धि योग और दो राज्य योग का निर्माण हो चुका है। इसलिए अब आपका जीवन स्वर्ग जैसा बनने वाला है। अब आप दुनिया में राज्य करने वाले हैं। अब आपकी दोनों हाथों में सफलता की चाबी होगी, साथ ही गले में सोने की चैन और हाथों में सोने की अंगूठी होगा, क्योंकि धन की देवी मां लक्ष्मी आपके ऊपर मेहरबान हो चुकी है और धन की देवी मां लक्ष्मी खुद चलकर आपके घर आ रही है आपको करोड़पति बनाने। मेरे प्यारे सात जन्मों का इंतजार अब खत्म होने वाला है और जिस चीज के लिए आप सालों से इंतजार कर रहे थे वह चीज अब आपको मिलने वाला है। कामयाबी की घड़ी पास आ चुकी है, परंतु आपको कुछ विशेष बातों का ध्यान रखना होगा, कुछ विशेष सावधानी आपको ध्यान में रखना होगा, नहीं तो आप किसी बड़ी मुसीबत में फंस सकते हैं। आप इस ज्योतिष कार्यक्रम को शुरू से लेकर अंत तक देख लीजिए। इस ज्योतिष कार्यक्रम में आपको गहराई से संपूर्ण जानकारी देने वाले हैं कि आपके जीवन में कौन-कौन सा बड़ा परिवर्तन होने वाला है।
आपके साथ कौन कौन सा बड़ा परिवर्तन होने वाला है, आपके साथ कौन कौन सा भयानक घटना घटी देने वाला है, आपके जीवन में क्या कुछ बदलाव होने वाला है। इसीलिए दोस्त, पूरा ज्योतिष कार्यक्रम और कर देखना। यह ज्योतिष कार्यक्रम आपके लिए रामबाण साबित होगा। ऐसा ज्योतिष कार्यक्रम आज तक आपने नहीं देखा होगा, मैं इस बात की गारंटी देता हूं। अगर इस ज्योतिष कार्यक्रम को देखने के बाद आपका किस्मत नहीं बदला तो मैं तुम्हें मुंह मांगा इनाम दूंगा और जीवन में कभी भी भविष्यवाणी नहीं करूंगा। यह मैं आपको वचन देता हूं। आप सभी को बता दें, इस कलयुग में पहली बार ऐसी घटना होगी जो आज इस ज्योतिष कार्यक्रम के माध्यम से आपको बताने वाले हैं। इसलिए इस ज्योतिष कार्यक्रम को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा और पूरा ज्योतिष कार्यक्रम ध्यान से देखिएगा। जो भी आज के इस ज्योतिष कार्यक्रम को गलती से भी नजरअंदाज करेगा उसका नसीब ही खराब होगा, और जो इस ज्योतिष कार्यक्रम को ध्यान से देखेगा उसका जीवन में किसी भी चीज की कमी नहीं रहेगा। आप सभी को बता दें कि अब आपका किस्मत बदलने वाला है। यूं कहें तो अब आपका किस्मत का दरवाजा खुलने जा रहा है। पिछले कुछ सालों से, या यूं कहें तो कुछ महीनों से आपके साथ यह एक शक्ति घूम रही है। जी हां, एक दिव्य शक्ति का कृपा आपके ऊपर बनी हुई है और इस बात की आपको भनक तक नहीं है। और इसका सबूत यह है कि आप पिछले कुछ सालों से कितने भी अधिक परेशान क्यों ना हो, लेकिन आपको किसी ना किसी रूप में आपको मदद जरूर मिला होगा। याद रखिएगा कि जब कोई दिव्य शक्ति हमारे साथ होते हैं तो हमारे साथ जो कुछ घटना होने वाला रहता है तो वह किसी ना किसी को मदद के लिए हमारे पास जरूर भेजते हैं। लेकिन आपको बता दें कि आने वाले समय में आपके साथ बहुत बड़ा अनर्थ होने वाला है। आपके जीवन में बहुत बड़ा बदलाव होगा और यह दिव्य शक्ति आपका कुंडली में कुछ ऐसे ग्रहों का निर्माण करेंगे जिसे देखकर आस पड़ोस के लोगों में खलबली मच जाएगा और आप इतिहास लिख सकते हैं। आप अपने जीवन में कुछ भी हासिल कर सकते हैं। आपको इस दिव्य शक्ति की सहायता प्राप्त करने के लिए आपको अपने जीवन में कुछ बातों का ध्यान रखना होगा, कुछ गलतियों को करने से बचना होगा, तभी जो है आपको लाभ मिलेगा, अन्यथा आपको लाभ नहीं मिलेगा। तो सबसे पहले आपको बताना चाहेंगे कि भगवान भोलेनाथ के आशीर्वाद से आपका कुंडली शिव शक्ति योग और दो राज्य योग निर्माण हुआ है। इसलिए अब आपका जिंदगी बदलने से दुनिया की कोई भी ताकत नहीं रोक सकता है। अब आपका जिंदगी में बदलाव होकर रहेगा, लेकिन इसके लिए आपको इस ज्योतिष कार्यक्रम को शुरू से लेकर अंत तक देखना होगा। अगर आप आज इस ज्योतिष कार्यक्रम को शुरू से लेकर अंत तक देख लिए तो मैं आपको गारंटी देता हूं आपका जीवन पूरी तरह से बदल जाएगा। दुश्मन का काली सच्चाई सबके सामने आने वाला है। जी हां, अब दूध का दूध और पानी का पानी होने वाला है। सिंहासन पर बैठने की तैयारी कर लो, यूं कहें तो राजगद्दी पर बैठने की तैयारी कर लो।
क्योंकि अब आपका जिंदगी में बहुत बड़ा परिवर्तन होने वाला है। इसीलिए मेरा आप लोगों से एक विनती है कि ज्योतिष कार्यक्रम को बिल्कुल अकेले में देखना, घर का खिड़की दरवाजा बंद करके पूरा ज्योतिष कार्यक्रम अकेले में देखना। और इस ज्योतिष कार्यक्रम में जो राज की बात आपको बताने वाले हैं बहुत महत्वपूर्ण है, इसलिए यह राज की बात किसी और को पता नहीं चलना चाहिए। यहां तक कि आपके घर वालों को, को भी यह राज की बात पता नहीं चलना चाहिए। आपको बता दें, आपके जीवन में बहुत बड़ा बड़ा हादसा होने वाला है, इसलिए अब आपको बहुत अधिक सतर्क रहना होगा, बहुत अधिक आपको संभाल कर चलना होगा। आपको बता दें, यह समय आपके लिए कोई मामूली समय नहीं है। यह समय आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण समय है। ऐसा समय कलयुग में पहली बार आया है, इसलिए इस समय को यूं ही बर्बाद मत करो। इस समय को हाथ से जाने मत देना, नहीं हो पूरा जीवन खून का आंसू रोना पड़ेगा, जिंदगी भर दूसरों के सामने हाथ फैलाना पड़ेगा। इसलिए इस मौके को हाथ से जाने मत देना, क्योंकि फिर ऐसा गोल्डन चांस दोबारा कभी नहीं मिलेगा। आप बहुत भाग्यशाली हैं, बहुत किस्मत वाले हैं कि आपको इतना बड़ा गोल्डन चांस मिला है। आपको बता दें, आपको इस समय अवधि में जो बड़ी खुशखबरी मिलने वाला है, सुनकर दुश्मन की छूट जाएंगे, दुश्मन की कानों से खून की नदियां बहेंगी। जी हां, इतनी बड़ी खुशखबरी आपको मिलने वाला है और आपका जीवन का सारा दुख दर्द जड़ से खत्म होने वाला है। लेकिन आपको अपने जीवन में कुछ महत्वपूर्ण बातों का ध्यान रखना होगा, जो आगे इस ज्योतिष कार्यक्रम में आपको बताने वाले हैं। आपको बता दें, आज की ज्योतिष कार्यक्रम आपके लिए कलयुग का सबसे खास और महत्वपूर्ण ज्योतिष कार्यक्रम है। ऐसा ज्योतिष कार्यक्रम बार-बार नहीं बनता है, इसलिए ज्योतिष कार्यक्रम को शुरू से लेकर आखिरी तक देखना। आज की ज्योतिष कार्यक्रम आपका जन्म का राशि चंद्र राशि के आधार पर आधारित है, जो कि 100% सटीक है। कोई भी पंडित आज की यह भविष्यवाणी गलत साबित नहीं कर सकता है, क्योंकि आज इस ज्योतिष कार्यक्रम में जो जानकारी आपको देने वाले हैं वह जानकारी कोई साधारण जानकारी नहीं है। आपको बता दें, इस ज्योतिष कार्यक्रम के माध्यम से जो जानकारी आपको बताने वाले हैं वे सभी जानकारियां आपके लिए बहुत खास और महत्वपूर्ण हैं। इसलिए ज्योतिष कार्यक्रम में बताई गई सभी बातों को ध्यान से सुनना। आपको बता दें, यह समय आपके लिए कलयुग का सबसे खास और महत्वपूर्ण समय है, क्योंकि आने वाले समय में आपको बहुत बड़ी-बड़ी खुशखबरी मिलने वाला है। लेकिन आपके जी जीवन में कुछ ऐसी ऐसी घटनाएं भी होने वाली हैं जिसका आपको अंदाजा भी नहीं होगा। आपको बता दें, पिछले कई सालों से एक बड़ी मुसीबत आपके पीछे पड़ा हुआ है। इस मुसीबत से आपको सावधान रहना होगा, इस मुसीबत से आपको बच के रहना होगा, नहीं तो आपका जीवन पूरी तरह से बर्बाद हो जाएगा। तो वह कौन सा मुसीबत है जिनसे आपको बचने की जरूरत है, नहीं तो आपका जिंदगी भी बर्बाद हो सकता है। आइए जानते हैं इसके बारे में विस्तार से। आपको बता दें, पिछले कई सालों से आपके पीछे एक दुश्मन पड़ा है। दुश्मन का असली नाम जान लो, इस नाम का व्यक्ति आपका सबसे बड़ा दुश्मन है और यह व्यक्ति आपके आसपास ही रहता है, आपके आसपास चक्कर लगाते रहता है और आपको समय-समय पर नुकसान पहुंचाते रहता है। इसलिए इस व्यक्ति से आपको सावधान रहना होगा, इस व्यक्ति से आपको बच के रहना होगा। यह व्यक्ति आपका दुश्मनी में तांत्रिक बन चुका है, इसलिए इस व्यक्ति से 20 मिनट के अंदर रिश्ता तोड़ दो। जी हां, आपके पास सोच विचार करने के लिए ज्यादा समय नहीं है। 20 मिनट के अंदर फैसला करो और इस व्यक्ति से हमेशा हमेशा के लिए रिश्ता नाता तोड़ दो। अगर जान की खैरियत चाहते हो, अगर जान प्यारी है तो इस व्यक्ति से रिश्ता तोड़ना ही होगा, इसके अलावा और कोई ऑप्शन नहीं है। तो आखिर यह व्यक्ति कौन है? कैसे आप इस व्यक्ति का पहचान कर सकते हैं? कैसे आप इस बात का पता लगा सकते हैं कि यही वह व्यक्ति है जो आपका सबसे बड़ा दुश्मन है? इसके बारे में संपूर्ण जानकारी आपको बताने वाले हैं, इसलिए ज्योतिष कार्यक्रम को पूरा अंत तक देखना। इस ज्योतिष कार्यक्रम के बीच-बीच में कुछ ऐसा महत्वपूर्ण बातें बताएं जिसे सुनकर आप अपने जीवन में अप्लाई करेंगे तो आपका जिंदगी पूरी तरह से बदल जाएगा। ज्योतिष कार्यक्रम में आगे बढ़ेंगे, लेकिन सबसे पहले मैं आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट करना चाहता हूं। रोजाना आपके लिए 8 से 10 घंटे लगातार मेहनत करते हैं, उसके बाद आपके लिए इतना महत्वपूर्ण जानकारी लेकर आते हैं जो कि आपके लिए बहुत फायदेमंद साबित होता है। इसलिए मैं आपसे एक बात कहना चाहूंगा, अगर अभी तक आप इस ज्योतिष कार्यक्रम को लाइक नहीं की है तो इस ज्योतिष कार्यक्रम को एक प्यारा सा लाइक जरूर कर दें। और आपका जीवन में किसी भी प्रकार की कोई परेशानी चल रहा है तो आप कमेंट करके बता सकते हैं। आपकी परेशानियों का समाधान हम आपको अवश्य बताएंगे। इसीलिए आपके जीवन में किसी भी प्रकार की कोई परेशानी चल रही है तो नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताना। आपको बता दें, संसार की सारी खुशियां आपको मिलने वाला है। बस यह एक छोटा सा काम आपको करना होगा, फिर देखना चमत्कार जो चाहोगे एक झटके में मिल जाएगा। मेरा बात का गांठ बांध लो, यह एक काम करने से आपका जीवन का नया रास्ता खुल जाएगा, आपका बंद किस्मत का ताला खटाकर खुल जाएगा। आपको बता दें, कच्चा चावल और हल्दी एक लाल कपड़े में बांध करके आप अपने घर में उस जगह पर रख दें जहां पर आप पैसा रखते हैं। जी हां, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं। आप अपने घर में जिस जगह पर पैसा रखते हैं, हैं वहीं उसी जगह पर कच्चा चावल और हल्दी लाल कपड़े में बांध करके रख दें। फिर देखना आपका जीवन में शुरू हो जाएगा। जो लोग आपका मजाक उड़ाते थे वे लोग भी आपके सामने घुटने टेक देंगे। इतनी बड़ी कामयाबी आपको मिलने वाला है।
आपको बता दें, इतनी बड़ी कामयाबी आपको पहले कभी नहीं मिला होगा। जो कामयाबी आपको अब मिलने वाला है, जो खुशखबरी आपको अब प्राप्त होने वाला है, ऐसी खुशखबरी आज से पहले ना कभी किसी को मिला है और ना कभी किसी को मिलेगा। आप बहुत भाग्यशाली हैं जो आपको कलयुग की सबसे बड़ी खुशखबरी ईश्वर की आशीर्वाद से प्राप्त होने वाला है। एक साथ तीन पर्चा खुल चुका है। आपकी तकदीर देखकर बागेश्वर बाबा खुद हैरान है। बालाजी महाराज के आशीर्वाद से आपका जिंदगी बदल जाएगा, क्योंकि बागेश्वर बाबा के पर्चे में कुछ ऐसा जानकारी निकला है जिसे सुनकर आपका होश उड़ जाएगा। जी हां, सच्चाई सुनकर आपका सिट्टी पिट्टी घुल हो जाएगा। आपको बता दें, आपका पर्चा में यह तीन चीज निकला हुआ है। सबसे पहले आपका छुपा दुश्मन, आखिर कौन है, कौन है वह जो आपके ऊपर छुप छुप के वार करता है, उस व्यक्ति का क्या नाम है और उस व्यक्ति से आपका कौन सा रिश्ता है, यह सब लिखा हुआ है। दूसरा, आपका पर्चा में यह लिखा है कि आपके पास धन दौलत की बहुत कमी है। आपको जो चीज चीज खरीदने का मन करता है उसे आप खरीद नहीं पाते हैं। जो चीज आप हासिल करना चाहते हैं वही चीज आप हासिल नहीं कर पाते हैं, जबकि मेहनत करने में आप कोई कमी नहीं छोड़ते हैं। उसके बावजूद भी हमेशा आपके पास पैसों की तंगी देखा गया है। तो आखिर आपके जीवन में क्यों है इतना परेशानी? कब तक आपकी जीवन की सारी समस्याएं दूर होगी? इसके बारे में बाबा के पचे में विस्तार से लिखा है। तीसरा, बागे बाबा के पर्ची में जो लिखा है वह यह कि आपका दुश्मन का अंतिम संस्कार होने वाला है, दुश्मन का खेल खत्म होने वाला है, दुश्मन से आपको हमेशा हमेशा के लिए छुटकारा मिलने वाला है। तो आज की ज्योतिष कार्यक्रम बहुत खास और महत्वपूर्ण है। ऐसे में इस ज्योतिष कार्यक्रम को बिल्कुल भी नजरअंदाज मत करना और पूरा ज्योतिष कार्यक्रम शुरू से लेकर आखिरी तक देखना। इस ज्योतिष कार्यक्रम के माध्यम से जो काली सच्चाई आपको बताने वाले हैं, सुनकर आपका होश उड़ जाएगा। जी हां, बड़ी भयानक जानकारी आप सभी के लिए लेकर आया हूं, इसलिए ज्योतिष कार्यक्रम को स्किप मत करना और पूरा ज्योतिष कार्यक्रम अंत तक देखना। जो आज इस ज्योतिष कार्यक्रम में बताई गई सभी बातों को अच्छे से समझ लेंगे, उनको धनवान बनने से कोई नहीं रोक सकता है, उनको अमीर बनने से दुनिया का कोई भी ताकत रोक नहीं पाएगा। इसलिए इस ज्योतिष कार्यक्रम में बताई गई सभी बातों को अच्छे से समझने की कोशिश करें। मैं गारंटी देता हूं आपका जिंदगी बदल जाएगा। आपको बता दें, एक साथ पांच बड़े बड़े सुख आपको मिलने वाला है। जी हां, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं, एक साथ पांच बड़ी गुड न्यूज आपको मिलने वाला है। ऐसा गुड न्यूज मिलेगा कि दुश्मन का बोलती बंद हो जाएगा। आपको बता दें, आपका जीवन का सारा दुख दर्द एक झटके में खत्म हो जाएगा। एक झटके में आपकी सारी परेशानियां दूर हो जाएंगी।
जी हां, देवी मां भद्रकाली की कृपा से आपका जीवन का परेशानी समाप्त हो जाएगी। आपको कुछ लोगों ने बहुत अधिक परेशान किया है। आपका कुछ ऐसा दुश्मन है जो आपको बिल्कुल भी खुश देखना नहीं चाहता है, कभी नहीं चाहता है आपका दुश्मन कि आप अपने जीवन में तरक्की करें। आपको तरक्की करते देख दुश्मन जलने लगता है। मैं बालाजी की सौगंध खाकर कहता हूं, अब आपका दुश्मन से बदला लेने का समय आ चुका है, क्योंकि अब सभी बदल चुका है। अब पहले जैसा आपका समय नहीं रहेगा। अब आपका जीवन का नया पन्ना खुल चुका है। अब आपका जीवन का नया शुरुआत होने जा रहा है। पिछले समय अवधि में आप जितना परेशानियों का सामना किए हैं, उतना ही ज्यादा अब आपको खुशी मिलने वाला है, उतना ही ज्यादा अब आपको लाभ की प्राप्ति होने वाला है। अब आपके घर में धन की बारिश होगी। जी हां, इतनी बड़ी खुशखबरी आपको मिलने वाला है। मेरा बात मजाक समझने की गलती मत करना, क्योंकि ब्रह्मा विष्णु महेश ने दे दिया बड़ा आदेश। अब इससे कोई गलत साबित नहीं कर सकता है। ब्रह्मा विष्णु महेश ने जो बड़ा आदेश दिया है वह होकर रहेगा। ब्रह्मा विष्णु महेश के आशीर्वाद से आपका जीवन में चार चांद लगने वाला है। आज की ज्योतिष कार्यक्रम कोई मामूली ज्योतिष कार्यक्रम नहीं है। यह ज्योतिष कार्यक्रम आपकी जिंदगी को पूरी तरह से बदलने का ताकत रखता है। जी हां, आज की ज्योतिष कार्यक्रम इतना खास और महत्वपूर्ण है, इतना खास और महत्वपूर्ण ज्योतिष कार्यक्रम बार-बार नहीं बनता है, क्योंकि इतना खास और महत्वपूर्ण ज्योतिष कार्यक्रम बनाने के लिए कई महीनों तक लगातार रिसर्च करना होता है। कई महीनों तक लगातार आपका कुंडली के आधार पर छानबीन करना पड़ता है। उसके बाद आपके लिए इतना खास और महत्वपूर्ण जानकारी लेकर आते हैं जो कोई गलत साबित नहीं कर सकता है। आपको बता दें, इन दोनों आपके साथ बहुत बड़ा टहलका मचने वाला है। अगले 8 से 10 घंटे के अंदर आपका जीवन में बहुत बड़ा बवाल होने वाला है। आपको बता दें, आपकी बंद किस्मत का ताला खुल गई। इसीलिए अब आपको ऐसी ऐसी कामयाबी मिलेगी कि सुनकर आपको अपने कानों पर विश्वास नहीं होगा। लेकिन यह बात 100% सत्य है कि अब आपको चारों तरफ से खुशखबरी ही खुशखबरी मिलने वाला है, क्योंकि आपका कुंडली में आपके लिए धन योग्य का निर्माण हो चुका है तथा देवी में भद्रकाली की कृपा से आपका जीवन का सबसे महत्वपूर्ण समय शुरू हो चुका है। इसलिए एक भी मिनट बर्बाद मत करो। एक एक मिनट का समय आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। इसलिए ढोल नगाड़ा बजाकर पूरे मोहल्ले में मिठाई बांटना पड़ेगा। ज्योतिष कार्यक्रम में आगे बढ़ेंगे, लेकिन सबसे पहले आप लोगों से मैं एक बात कहना चाहता हूं, ध्यान से सुनिए। मैं रोजाना आपके लिए मेहनत करके इतना अच्छा और महत्वपूर्ण राशिफल आपके लिए लेकर आता हूं और इसके बदले आपसे कुछ नहीं चाहता हूं। बस आपसे इतना ही चाहता हूं कि बाबा भोलेनाथ का अगर आप सच्चे भक्त हैं तो कमेंट बॉक्स में 5 बार जय बाबा भोलेनाथ, जय बाबा भोलेनाथ अवश्य लिखें। साथ ही देवी मां भद्रकाली की कृपा दृष्टि पढ़ना चाहते हैं देवी मां भद्रकाली की कृपा से अपना जीवन को बदलना चाहते हैं तो देवी मां भद्रकाली आपके ऊपर मेहरबान हो चुका है। इस समय को बर्बाद मत करना। देवी मां भद्रकाली अब आपको रंक से राजा बना देगी। इतना बड़ा चमत्कार देवी मां भद्रकाली की कृपा से आपके जीवन में होने वाला है, क्योंकि यह एक देवी पिछले कई सालों से, कई महीनों से आपके पीछे घूम रही है, पिछले कई वर्षों से आपके आसपास चक्कर लगा रही है, क्योंकि यह देवी आपके द्वारा की गई अच्छे कार्यों से बहुत अधिक प्रसन्न, बहुत अधिक आपके ऊपर मेहरबान है। इसीलिए इस देवी के आशीर्वाद से अब आपका जीवन का सूरज निकलने वाला है, अब आपका जीवन में उजाला होने वाला है। आप जिस चीज के लिए तड़प रहे थे वह सारी चीजें देवी मां भद्रकाली की कृपा से आपको मिलने वाला है। आपका हर एक सपना हकीकत में बदलने वाला है। आज का यह विशेष दिन माता भद्रकाली के पावन आशीर्वाद से भरा हुआ है और अगर आप यह वीडियो देख रहे हैं तो समझ लीजिए कि आप पर माता का विशेष अनुग्रह बरसने वाला है। यह संयोग कोई साधारण बात नहीं है। माता भद्रकाली स्वयं चाहती हैं कि आप यह संदेश सुनें, क्योंकि आपके जीवन में एक बड़ा परिवर्तन आने वाला है, ऐसा परिवर्तन जो आपके हर सपने को साकार करेगा। प्यारे दोस्तों, माता भद्रकाली की कृपा जब किसी के जीवन में उतरती है तो बाधाएं मिटती हैं और मार्ग सुगम हो जाता है। यह समय है जब आपका जीवन उन सभी चिंताओं से मुक्त होने जा रहा है जिनसे आप इतने दिनों से घिरे हुए थे। क्या आपको महसूस हो रहा है कि कुछ बड़ा और अच्छा होने वाला है? यह केवल आपकी भावना नहीं है, बल्कि एक सच्चाई है जो आपके जीवन को चमत्कारिक रूप से बदलने के लिए तैयार है। अब सोचिए, कितनी बार आपने अपने मन में उन सपनों को संजोया है जिन्हें पूरा करने की आस लगाए बैठे हैं। चाहे वह धन की प्राप्ति हो, प्रतिष्ठा की कामना हो, या फिर एक ऐसा प्यार जो हमेशा आपके साथ रहे। माता भद्रकाली के आशीर्वाद से यह सब अब संभव हो सकता है। हां, यह समय आपके लिए है उन सभी स्वप्नों के पूरे होने का जिनके बारे में आप सोचते थे कि कभी पूरे नहीं होंगे। आपको बता दें, माता का यह आशीर्वाद संपूर्ण समर्पण और विश्वास की परीक्षा भी लेता है। इसलिए आज जब आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो पूरे दिल से माता का ध्यान करें और विश्वास रखें कि माता आपको निराश नहीं करेंगी। उन पर भरोसा कीजिए और देखिए कैसे अद्भुत तरीके से वे आपकी परेशानियों को दूर करती हैं। दोस्तों, जब माता की शक्ति आपके जीवन में प्रवेश करती है तो जीवन में सुख, समृद्धि और आनंद का ऐसा प्रवाह शुरू होता है जिसे रोक पाना असंभव है। आप सोच रहे होंगे कि यह बदलाव कब और कैसे आएगा। तो प्यारे दोस्तों, यही सस्पेंस है। माता भद्रकाली का आशीर्वाद रातों रात चमत्कार कर सकता है। कोई अचानक खुशखबरी मिल सकती है या कोई रुका हुआ काम पूरा हो सकता है। आपकी प्रार्थनाओं का उत्तर आपको जल्द ही मिलेगा और यह आपको आश्चर्यचकित कर देगा।
माता की कृपा ऐसी होती है कि कभी-कभी हमें पता ही नहीं चलता कि वह हमारे जीवन में कैसे चुपचाप चमत्कार कर रही है। अगर आप सच्चे दिल से माता से कुछ मांगते हैं तो वह निश्चित रूप से पूरा होता है। बस आज आपको करना यह है कि माता का ध्यान करते हुए यह सोचें कि आपकी सारी इच्छाएं पूरी हो चुकी हैं। विश्वास रखिए, आपके जीवन में धन, प्रेम और समृद्धि की बरसात होने वाली है। अगर आपको भी माता भद्रकाली से विशेष कृपा की उम्मीद है तो इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट में जय माता भद्रकाली लिखें और चैनल को सब्सक्राइब करके इस आशीर्वाद को दूसरों के साथ भी साझा करें। आपका भाग्य बदलने वाला है, रहिए तैयार, क्योंकि माता भद्रकाली आपको ऐसे चमत्कार दिखाने वाली हैं जो आपने कभी सपने में भी नहीं सोचा होगा। जैसा कि हमने आपको बताया, आज का दिन बेहद महत्वपूर्ण है और यह समय आपके जीवन में अनगिनत खुशियों की सौगात लेकर आने वाला है। भगवान ब्रह्मदेव, सृष्टि के रचयिता, आपकी कुंडली में आज विशेष योग बना रहे हैं और यह संयोग इस ब्रह्मांड की कोई भी ताकत रोक नहीं सकती। आज शाम के 4 बजे के बाद 5 बड़ी खुशखबरियां आपके जीवन में उतरने वाली हैं, जो आपके भाग्य को बदल देंगी और आपकी तकदीर को नए आयाम पर पहुंचा देंगी। दोस्तों, सोचिए जरा, जब भगवान ब्रह्मदेव स्वयं किसी को आशीर्वाद देते हैं तो चमत्कार होना स्वाभाविक है। ब्रह्मदेव का आशीर्वाद कभी खाली नहीं जाता। जब व्यक्ति ने अपने जीवन में अच्छे कर्मों का फल पाना होता है तो ब्रह्मदेव उनके लिए सौभाग्यशाली योग का निर्माण करते हैं। आज आप भी उसी विशेष कृपा के पात्र बने हैं। यह महासंयोग इसलिए बना है क्योंकि आपकी प्रार्थनाओं और आपके श्रद्धा भाव ने ब्रह्मदेव को आप पर विशेष ध्यान देने के लिए प्रेरित किया है। प्यारे दोस्तों, आज शाम के 4 बजे के बाद आपके जीवन में पहली खुशखबरी धन के रूप में आ सकती है। आप सोच भी नहीं सकते कि कहां से और कैसे धन का प्रवाह होगा। हो सकता है कोई रुका हुआ पैसा आपको वापस मिल जाए या कोई ऐसा मौका हाथ लग जाए जो आपको आर्थिक रूप से मजबूत बना दे। यह धन सिर्फ भौतिक सुख सुविधा के लिए नहीं, बल्कि आपके जीवन में स्थिरता और शांति लाने के लिए है। इसलिए आज शाम के बाद ब्रह्मदेव का ध्यान करना न भूलें और उनके आशीर्वाद के लिए दिल से आभार व्यक्त करें। दूसरी खुशखबरी आपके परिवार से जुड़ी होगी। परिवार में लंबे समय से चली आ रही कोई समस्या जो आपको परेशान कर रही थी, अचानक से सुलझ जाएगी। हो सकता है कि परिवार में कोई बड़ा आयोजन या शुभ समाचार मिले जो सभी के चेहरों पर मुस्कान बिखेर देगा।
यह माता रानी और ब्रह्मदेव की संयुक्त कृपा होगी जो आपके घर परिवार में सुख समृद्धि का वातावरण बनाएगी। दोस्तों, परिवार से जुड़ी खुशियां जब आती हैं तो जीवन धन्य हो जाता है। इसलिए अपने परिवार के साथ इस पावन समय को बांटें और सभी के साथ मिलकर खुशियों का स्वागत करें। तीसरी बड़ी खुशखबरी आपके करियर से संबंधित होगी। अगर आप नौकरी की तलाश में हैं, प्रमोशन के इंतजार में हैं या अपने व्यापार में बढ़ोतरी चाहते हैं तो यह समय आपके लिए सुनहरा अवसर लेकर आएगा। कोई नई योजना सफल हो सकती है या आपको ऐसा मौका मिलेगा जो आपकी तरक्की के रास्ते खोल देगा। ब्रह्मदेव के आशीर्वाद से आज आपकी मेहनत रंग लाएगी। आपको बस यह करना है कि अपने कर्मों में सच्चाई और ईमानदारी बनाए रखें और पूरे विश्वास के साथ आगे बढ़ें। चौथी खुशखबरी आपके स्वास्थ्य से संबंधित होगी। अगर आप या आपके परिवार में कोई सदस्य स्वास्थ्य समस्याओं से जूझ रहा है तो आज शाम के बाद से उनके स्वास्थ्य में सुधार होना शुरू हो जाएगा। यह चमत्कार ब्रह्मदेव और माता रानी की कृपा से ही संभव होगा। उनके आशीर्वाद से रोग और दुख दूर हो जाएंगे और एक नई ऊर्जा और स्वास्थ्य की लहर आप सबके जीवन में आएगी। आपको बस भगवान का ध्यान करना है और अपने मन को शांत रखते हुए ईश्वर की शक्ति में विश्वास बनाए रखना है। पांचवी और सबसे बड़ी खुशखबरी आपके जीवन में किसी विशेष सपने के पूरे होने की है। यह सपना वह हो सकता है जिसे आप लंबे समय से अपने मन में संजोए बैठे हैं। चाहे वह आपका घर खरीदने का सपना हो, एक नई शुरुआत करने की ख्वाहिश हो या फिर अपने जीवन साथी के साथ एक सुखद भविष्य की कल्पना हो, ब्रह्मदेव का आशीर्वाद आपको वह सब कुछ देगा जिसकी आप सच्चे दिल से कामना कर रहे हैं। बस आपको यह मानना होगा कि आप ब्रह्मदेव के प्रिय भक्त हैं और उनकी कृपा से सब कुछ संभव है। दोस्तों, अगर आप भी इस दिव्य कृपा के साक्षी बनना चाहते हैं तो इस वीडियो को अभी एक प्यारा सा लाइक कर दीजिए। ब्रह्मदेव और माता रानी के सच्चे भक्त हैं तो नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में जय ब्रह्मदेव और जय माता दी 3 बार लिखकर अपनी श्रद्धा प्रकट करें। ऐसा करने से आप पर भी उनकी विशेष कृपा बनी रहेगी। विश्वास रखिए, आज का दिन आपके जीवन में अद्भुत चमत्कार लेकर आएगा और वह समय अब ज्यादा दूर नहीं है। याद रखें, यह वीडियो आपके लिए हीरे से भी ज्यादा कीमती है, क्योंकि ब्रह्मदेव का आशीर्वाद आसानी से नहीं मिलता। इसे अंत तक देखिए, हर बात को समझिए और अपने जीवन में उस सकारात्मक ऊर्जा को महसूस कीजिए जो आपके चारों ओर फैल रही है। यह समय आपका है, यह आशीर्वाद आपके लिए है। ब्रह्मदेव आपको 5 बड़ी खुशखबरी देने के लिए तैयार हैं। रहिए तैयार, विश्वास बनाए रखिए और ब्रह्मदेव की इस अनमोल कृपा का स्वागत कीजिए।
भगवान ब्रह्मदेव के आशीर्वाद से आज शाम के 4 बजे के बाद 5 बड़े और अद्भुत चमत्कार आपके जीवन में होने वाले हैं। ये चमत्कार उन सभी लोगों के लिए हैं जो अपने जीवन में संघर्ष कर रहे हैं, विशेषकर वे लोग जिनके पास साधन सीमित हैं लेकिन सपने अनगिनत हैं। ब्रह्मदेव की कृपा से इन चमत्कारों के जरिए हर गरीब इंसान की ख्वाहिश पूरी हो सकती है। आइए विस्तार से जानते हैं कि ये चमत्कार कैसे आपके जीवन में सुख और समृद्धि की नई किरण लेकर आएंगे। पहला चमत्कार धन से जुड़ा हुआ है। दोस्तों, गरीब इंसान की सबसे बड़ी ख्वाहिश होती है कि उसके घर में भी आर्थिक स्थिरता आए, उसकी गरीबी दूर हो और उसके परिवार को कभी पैसों की कमी ना हो। आज शाम के बाद ऐसा ही कुछ आपके जीवन में घटित होने वाला है। हो सकता है कि आपको कोई अप्रत्याशित आर्थिक लाभ हो, जैसे कि कोई पुराना उधार वापस मिल जाए, कोई सरकारी योजना का फायदा मिल जाए, या फिर ऐसा अवसर मिले जिससे आपकी आर्थिक स्थिति में सुधार हो जाए। यह चमत्कार भगवान ब्रह्मदेव की विशेष कृपा से होगा और आपको ऐसा लगेगा जैसे स्वयं ईश्वर ने आपकी कठिनाइयों को दूर करने के लिए अपना आशीर्वाद भेजा है। दूसरा चमत्कार आपके घर के माहौल को सुखमय बना देगा। गरीब इंसान की दूसरी सबसे बड़ी ख्वाहिश होती है कि उसका परिवार खुश और सुरक्षित रहे, परिवार में प्यार और सौहार्द हो, कोई तनाव या कलह न हो। आज ब्रह्मदेव की कृपा से आपके घर में एक सकारात्मक ऊर्जा का संचार होगा, जिससे पुरानी गलतफहमियां दूर होंगी और परिवार के बीच स्नेह और अपनापन बढ़ेगा। अगर कोई विवाद या मनमुटाव लंबे समय से चल रहा है तो वह चमत्कारिक रूप से सुलझ जाएगा। आपके घर में शांति और प्रेम का माहौल बनेगा और यह आपको ऐसा महसूस कराएगा जैसे भगवान स्वयं आपके घर को आशीर्वाद देने आए हों। तीसरा चमत्कार शिक्षा और ज्ञान से संबंधित है। गरीब परिवारों में अक्सर माता-पिता यह ख्वाहिश रखते हैं कि उनके बच्चों को अच्छी शिक्षा मिले और वे जीवन में कुछ बड़ा कर सकें। आज शाम के बाद ऐसा संयोग बनेगा कि आपके बच्चों की पढ़ाई में रुकावटें दूर होंगी। हो सकता है कि उन्हें कोई छात्रवृत्ति मिल जाए या पढ़ाई में उनकी एकाग्रता इतनी बढ़ जाए कि वे हर परीक्षा में सफल हों। यह ब्रह्मदेव का आशीर्वाद है जो हर उस मां बाप की प्रार्थना सुनता है जो अपने बच्चों के उज्जवल भविष्य के लिए दिन रात मेहनत करते हैं। चौथा चमत्कार आपकी मेहनत का फल मिलने से जुड़ा हुआ है। गरीब इंसान दिन रात कड़ी मेहनत करता है, लेकिन कभी-कभी उसे उसका उचित फल नहीं मिल पाता। भगवान ब्रह्मदेव की कृपा से आज वह समय आ गया है जब आपकी मेहनत रंग लाएगी। आपको ऐसा अवसर मिलेगा जिससे आपके काम की सराहना होगी, आपकी प्रतिभा और मेहनत को पहचान मिलेगी। अगर आप नौकरी की तलाश में हैं या प्रमोशन का इंतजार कर रहे हैं तो यह चमत्कार आपके जीवन में खुशी लेकर आएगा। भगवान ब्रह्मदेव आपकी तपस्या को सफल करेंगे और आपके लिए नए रास्ते खोलेंगे।
पांचवा और सबसे बड़ा चमत्कार आपकी किस्मत का बदलना है। दोस्तों, गरीब इंसान हमेशा एक ऐसे चमत्कार का इंतजार करता है जिससे उसकी पूरी तकदीर ही बदल जाए। आज ब्रह्मदेव आपकी कुंडली में ऐसा भाग्यशाली योग बना रहे हैं जिससे आपकी तकदीर बदल जाएगी। यह चमत्कार कुछ ऐसा हो सकता है जिससे आपकी पहचान, आपकी स्थिति और आपकी पूरी जिंदगी बेहतर हो जाए। हो सकता है कि आपको ऐसी खबर मिले जो आपकी उम्मीदों से कहीं ज्यादा हो। यह वह समय है जब आपको लगेगा कि आपकी सारी प्रार्थनाएं सुन ली गई हैं। ब्रह्मदेव का यह आशीर्वाद आपको गरीबी के अंधकार से बाहर निकालकर एक उज्जवल भविष्य की ओर ले जाएगा। दोस्तों, यह चमत्कार कोई साधारण घटनाएं नहीं है। यह उन लोगों के लिए भगवान ब्रह्मदेव की विशेष कृपा है जो सच्चे मन से उनकी आराधना करते हैं और अच्छे कर्म करते हैं। आज का यह समय आपके लिए जीवन बदलने वाला है और अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो समझ लीजिए कि यह कोई संयोग नहीं है। यह ब्रह्मदेव का संकेत है कि आप उनके प्रिय भक्त हैं और उनकी कृपा से आप भी अपने सपनों को साकार कर सकते हैं। अगर आप भी भगवान ब्रह्मदेव के आशीर्वाद को अपने जीवन में उतारना चाहते हैं तो इस वीडियो को जरूर लाइक करें। कमेंट में जय ब्रह्मदेव 3 बार लिखकर अपनी श्रद्धा प्रकट करें और चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि यह आशीर्वाद आपके और आपके परिवार के जीवन में स्थायी रूप से बना रहे। याद रखिए, यह अवसर आपको जीवन में बार-बार नहीं मिलता। ब्रह्मदेव का आशीर्वाद जब बरसता है तो वह हर सपना सच करने की शक्ति रखता है। आज शाम के 4 बजे के बाद आप इन चमत्कारों को अपने जीवन में महसूस करेंगे। इसलिए पूरे विश्वास के साथ तैयार रहिए और ईश्वर की कृपा का स्वागत कीजिए।